आज हम देखेंगे बीजीय व्यंजकों के विभाजन से जुड़ी कुछ साधारण गलतियाँ। गलती एक, कुछ बच्चे बीजीय व्यंजकों यानी algebraic एक्सप्रेशन का विभाजन अधूरा छोड़ देते हैं। जैसे यदि बच्चों को यह सवाल दिया जाए और इसे सरल करने के लिए कहा जाए तो कुछ बच्चे निरस्तीकरण यानी कैंसलेशन की विधि से अंश और हर के चर y को काटते हैं, लेकिन इसके बाद वे सोचते हैं कि अंश हर से विभाजित नहीं हो सकता, इसलिए वे सवाल को आगे सरल नहीं करते और इसे अधूरा छोड़ देते हैं। इस गलती से बचने के लिए हम बीजीय व्यंजकों का विभाजन करते समय अंश और हर का गुणनखंडन कर सकते हैं। इससे उभयनिष्ठ गुणनखंडों को निरस्तीकरण की विधि से काटा जा सकता है और सही परिणाम प्राप्त किया जा सकता है। गलती दो, यदि बच्चों को छह पी का घन विभाजित दो पी को सरल करने के लिए कहा जाए तो कुछ बच्चे चरों के घातांकों यानी एक्सपोनेंट्स को घटाना नजरअंदाज करते हैं और अंश में स्थित चर और उसकी घात को वैसा का वैसा लिखते हैं। इससे उन्हें गलत जवाब तीन पी का घन प्राप्त होता है। यदि एक जैसे चरों का विभाजन किया जाता है तो चर की घात में भी परिवर्तन होता है। छह पी का घन का गुणन खंडन किया जाए तो यह होगा दो गुणा तीन गुणा पी गुणा पी गुणा पी। इसी तरह दो पी का गुणन खंडन होगा दो गुणा पी। यहाँ हम हर के दो से अंश के दो को तथा हर के पी से अंश के पी को काटेंगे, जिससे परिणाम प्राप्त होगा तीन पी का वर्ग। इसी को घातांकों के नियमों की सहायता से भी हल किया जा सकता है। चूंकि ए की घात m विभाजित a की घात n बराबर a की घात m ऋण n है, इसलिए यह छह पी का घन विभाजित दो पी को इस प्रकार सरल करके सही परिणाम तीन पी का वर्ग प्राप्त किया जा सकता है। गलती तीन, समीर को आमिर ने कोष्ठक में x का वर्ग ऋण x का वर्ग y का वर्ग विभाजित x का वर्ग का परिणाम ज्ञात करने के लिए कहा। समीर ने इसे इस प्रकार हल किया। क्या आप बता सकते हैं कि उसे सही उत्तर प्राप्त हुआ या नहीं? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं, बहुपद को एक एक पदी से विभाजित करते समय समीर की तरह कुछ बच्चे सोचते हैं कि यदि अंश और हर में एक जैसे पद हो तो उन्हें काटा जाता है। इस समझ के साथ वे एक पदी यानी मोनोमियल से बहुपद यानी पॉलिनोमियल के किसी एक पद को काट देते हैं। जैसे यहाँ समीर ने हर के x के वर्ग के साथ अंश के सिर्फ़ एक पद के x के वर्ग को काटा है, लेकिन ऐसा करना गलत है। हमें यहाँ x के वर्ग से अंश के प्रत्येक पद को विभाजित करना होगा। यह हम बहुपद के प्रत्येक पद को एक पदी से अलग-अलग भाग देकर कर सकते हैं, जिससे हमें सही जवाब प्राप्त होगा एक ऋण y का वर्ग। गलती चार, कई बार बच्चे विभाजन दर्शाने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। जैसे यदि उन्हें x के वर्ग धन चार एक्स को x धन चार से विभाजित करने के लिए कहा जाए तो वे इसे इस प्रकार लिखते हैं। क्या आप बता सकते हैं यह क्या गलती हुई है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, यह कोष्ठकों का प्रयोग नहीं किया गया है। इसके कारण देखने वाले को यह प्रतीत होता है कि x से सिर्फ़ 4x को विभाजित किया जा रहा है। कई बार इससे उदाहरण को सरल करते समय भी भ्रम की स्थिति बन जाती है और इससे गलती होने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसी गलती को कोष्ठकों के प्रयोग से दूर किया जा सकता है और सही परिणाम प्राप्त किया जा सकता है। तो आज हमने देखी बीजीय व्यंजकों के विभाजन से जुड़ी कुछ साधारण गलतियाँ।